Assalamualaikum Friends, आपने सुना दोस्तों को क्यों कहते हैं मुझे अपने future का कोई पता नहीं है क्या होगा मेरे साथ मेरा job का क्या होगा मेरी यादी का क्या होगा मेरी life का क्या होगा कुछ idea नहीं होता इसकी वज़ा क्या है हमेशे याद रखे दो तरीके से फ्यूचर को आप डिटर्मन कर सकते हैं नमबर वन एप्रिहेंशन के थूँ लाइक जो होगा देखा जाएगा में भी क्या हो फू नोस खुदा की मर्जी जो मर्जी कर दे हमार साथ सो पैरेंट्स की मर्जी जैसे मर्जी गाइड कर दे हैं कि इसने मशवरा दे दिया उसने मशवरा दे दिया ये कर लो ये पढ़ लो ये नौकरी कर लो एप्रिहेंशन में फिर आपको कभी भी पता नहीं होता कि एंड रिजल्ट फाइनल डेस्टिनेशन क्या होगी आप खौब देखते हैं लेगन खौबों के लिए आप कभी भी उनको गोल की सूरत में अचीव करने के लिए स्ट्रेटजी नहीं बनाते हैं और सेकंड इंपॉर्टन तरीका आपकी फ्यूचर को डिजाइन करने का है एंटिसिपेशन से गी, you dream something, you imagine something and then you set goals to achieve that imagination determination किसाल, you set goals step by step and you achieve and you measure the progress in performance, then you make a plan ,then you make a strategy, then you redesign your planning and strategy. finally at some point of your life you achieve your goals so आपने decide करना है कि आप अपना future कैसे plan करना चाते हो कैसे design करना चाते हो apprehension से या anticipation से मेरा मशवरा आपको ये है कि आप जरूर anticipate करें सोचें क्या बनना है कैसे बनना है कब बनना है क्या उसके लिए skill sets चाहिए कितने पैसे चाहिए कितनी मैनच चाहिए कितना time चाहिए कितनी support चाहिए parents से, friends से, seniors से, mentors जो भी किताबों से कहां से support चाहिए so अगर आप इस तरीके से काम करेंगे आपका future यकीन शानदार होगा आपके लिए, आपकी family के लिए God bless you and wish you all the best